बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker में। मैं Suraj raj और आज की इस वीडियो में देखेंगे B.Com 2nd Year वालों के लिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूँ, जो 2022 में आने वाले क्वेश्चनों की बात करूंगा। और आपको बताया कि हम एग्जाम से दो दिन पहले आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देते हैं, तो आपका पेपर जो भी है, मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रहा हूँ 10 से 11 इस वीडियो में, क्योंकि मैंने 3 से 4 महीने पहले मैंने आपको दिए थे जो 17 से 18 क्वेश्चन दिए थे। आप उन क्वेश्चनों को याद कर लेते हो तो आप 85% प्लस, मैं आपसे वादा करता हूँ कि फेल नहीं होने दूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। आप Paper Hacker को अभी सब्सक्राइब करके रखिए, अपने फोन में कुछ जाता नहीं है, सब कुछ मिलेगा आपको, प्रॉफिट होने वाला है। तो आज हम बात करेंगे Fundamentals Of Entrepreneurship paper के बारे में। इसमें क्या पूछता है एग्जामर, क्या क्या क्वेश्चन पूछेगा, पेपर में क्या आ रहा है। 10 से 11 क्वेश्चन याद करके आप 70% ला सकते हैं। और यदि आप टॉप करना चाहते हैं तो 2 से 3 महीने वाली वीडियो देख लीजिए। आपको वो सर कहाँ से मिलेगी, तो प्लेलिस्ट हमने बना रखी है। प्लेलिस्ट हमारी वेबसाइट पर जाकर आपको मिल जाएगी। वेबसाइट का नाम है Paper Hacker dot in, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उस पर आप टच करेंगे और सीधे जाकर आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, ठीक है। और प्लेलिस्ट आप जिस बटन पे आप B.Com 2nd Year के स्टूडेंट तो B.Com 2nd Year पर टच करना और ऊपर लिखा होगा प्लेलिस्ट लिंक, उस प्लेलिस्ट के लिंक पर टच करना। सारी वीडियो देखना चाहते हैं तो वीडियो लिंक्स मिल जाएगी। मतलब आपको सारी प्रॉब्लम, अ, सोल्यूशन हम आपको यहाँ प्रोवाइड करा रहे हैं। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा। अब यहाँ देखो बात करने वाले हैं हम लोग उद्यमिता क्या होती है। पहला क्वेश्चन बहुत ज्यादा ये पूछा जाता है, उद्यमिता क्या होती है, उसकी विशेषता के बारे में, उनके दोषों के बारे में बताइए। ये क्वेश्चन अपने बुक नोट्स जैसे पर जो भी है, जैसे आप पढ़ाई कर रहे हैं उसमें नोट पे डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हमारे नोट्सों को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है प्लेलिस्ट का, और साथ ही साथ हमने एक वेबसाइट का लिंक भी दिया है Paper Hacker डॉट इन, वहां पर जाकर इन सभी क्वेश्चनों के आंसरों के नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। प्लस साथ में MCQ क्वेश्चन के भी लिंक वहां दे रखे हैं, वो भी PDF डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत कुछ हम आपको प्रोवाइड करा रहे हैं, ठीक है। तो उद्यमिता क्या है, विशेषता, गुण, दोषों के बारे में बताना है, ठीक है। और यहाँ बोला गया है नेतृत्व क्षमता क्या होती है, उद्यमी, अ, यहाँ देखो नेतृत्व क्षमता के बारे में और उद्यमी में नेतृत्व विशेषता की गुण दोषों के बारे में बताना है। उद्यमी इज मोस्ट इंपोर्टेंट, ये क्वेश्चन बनता है। उसके बाद में आता है जोखिम पूंजी क्या होती है। जोखिम पूंजी को हम साहसी पूंजी भी बोलते हैं, ठीक है। तो इसके अर्थ के बारे में, उनकी विशेषता के प्रकार को डालना बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बोला गया है उपक्रम स्थापना की प्रक्रिया का संक्षेप में वर्णन करिए। ये देखिए नवाचार क्या होता है, इसके बारे में नवाचार बहुत ज्यादा पूछा जाता है, नवाचार से बोलते हैं इसे, नव, अ, कह सकते हैं नव प्रवर्तन भी बोलते हैं। इसका अर्थ क्या होता है, परिभाषा, विशेषता के बारे में। इस क्वेश्चन को नोट करिए और आपको याद करना है, ठीक है। और उद्यमिता और एक या बोला उद्यमिता एक मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया है, समझाइए। ये क्वेश्चन आपको शॉर्ट में देखने को मिलेगा। आप लॉन्ग और शॉर्ट की चिंता मत करिए, आप हमारे नोट्सों को डाउनलोड करोगे तो वहां आपको सब समझ में आ जाएगा कि कौन सा लॉन्ग है कौन सा शॉर्ट है, ठीक है। नोट्सों को डाउनलोड कर लीजिए या फिर आपके बुक में नोट्स में जो भी आपका लॉन्ग दिखता है और मैंने जो क्वेश्चन बताया तो उसको लॉन्ग में पढ़ लीजिए। यदि वही क्वेश्चन शॉर्ट में है आपके बुक में तो शॉर्ट में पढ़ लीजिए, लेकिन हाँ इन्हीं क्वेश्चनों को पढ़ के जाना है और अच्छे नंबर से पास होना है। संतुलित आर्थिक या कह रहा है आर्थिक विकास का अर्थ और प्रकारों के बारे में बताना है कि संतुलित आर्थिक जो विकास है उसके प्रकार के बारे में डिस्कस करना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय मानक ब्यूरो जिसे हम वीटीएस कहते हैं तथा आईएसओ 9000 के उद्देश्य एवं कार्यविधि में अंतर बताना है। अब देख लीजिए, इसको आप ध्यान से देख लेना, ठीक है। उसके बाद में आपसे पूछा गया है एक क्वेश्चन, सर एमएसपी जो अखौरी मॉडल है उसके मॉडल के बारे में। तो अखौरी का मॉडल आपको पूछा जाता है, एक उद्यमी की पूर्व ग्रहण के बारे में पूछ लेता है कि एक उद्यमी है उसकी पूर्व ग्रहण की क्या कठिनाइयाँ होती हैं, वो सब चीज़ें देखने को मिलती हैं। और उद्यमी और प्रवर्धक में अंतर पूछ लेता है, ये सब क्वेश्चन शॉर्ट में देखने को मिलेंगे आपको। न्यूजन की विशेषताएं ये आपको शॉर्ट में देखने को मिलेगा, क्योंकि आपके टोटल क्वेश्चन जो शॉर्ट में बनेंगे वो लगभग में बनेंगे आपके आठ क्वेश्चन, जिसमें से पांच क्वेश्चन करने होंगे। लॉन्ग में बनेंगे छह क्वेश्चन, जिसमें तीन क्वेश्चन करने होंगे, टोटल आठ क्वेश्चन बनेंगे। और आठ में से मतलब कि चौदह क्वेश्चन में से आठ क्वेश्चन आपको करने होंगे, समझ रहे हैं ना। तो मैं आपको दस क्वेश्चन वो बता रहा हूँ जो पेपर में छप रहा है, ठीक है। उसके बाद में आता है समता पर व्यापार नीति की सीमा क्या होती है, ये पढ़ के जाएंगे। उद्यमी के सक्षम आने वाली समस्याएं, तो उद्यमी के सक्षम कौन कौन सी समस्याएं आती हैं उन समस्याओं के बारे में याद करके जाएंगे, शॉर्ट में क्वेश्चन बनता है। औद्योगिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे की बहुत ज़्यादा पूछी जाती है, उसकी विशेषताओं के बारे में याद करके जाएंगे आप सभी लोग, ठीक है। उसके बाद में आयात निर्यात जो 2001 से 2007 की विशेषताएं क्या हैं वो आपको देख के जाएंगे। भारतीय राष्ट्रीय पर्यावरण नीति के उद्देश्य क्या होते हैं इसके बारे में आप याद करके जाएंगे, शॉर्ट में क्वेश्चन देखने को मिलेगा, ठीक है। इतना ही क्वेश्चन यहाँ देखना है, बाकी यहाँ कुछ खास देखने की जरूरत नहीं पड़ने वाली है आपको। और यहाँ बोला गया सरना के महत्व सृजनात्मक इसको छोड़ देना है, कठिनाइयाँ नियंत्रण वैसी बस बात खत्म हो गया, बस यही पढ़ लो, बहुत हो गया। इतना ही क्वेश्चन आप पढ़ लेते हैं तो आप यहाँ से सत्तर परसेंट देखने को मिलेगा, आपके पेपर में सत्तर परसेंट यहाँ से देखने को मिलेगा। बस चैनल को भी सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर कर देना ज़्यादा से ज़्यादा, और अपने दोस्तों तक सभी लोग अपने कॉलेज के छात्रों को, टीचरों को, सबको बताएंगे कि paper hacker YouTube channel एक ऐसा चैनल है जो एग्जाम से पहले जो भी बताता है वही पेपर में आता है, ये सबको बता दीजिए यार, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।